नमस्कार आप सब का स्वागत हैं एक महिला ने अपने पती की कंपटी में गोली मार कर हत्या कर दी थी उसके बाद पती की लाश अड़ाईची में पैकर के अपनी भी एमर डबले हुकार में रख दी थी वह लाश ठिकाने लगा पाती इससे पहले ही कटना की जानकारी पुलिस को लग रही थी हाल ही में मृतक एकम के भाई ने एस्प को एक एप्लीकेशन समपी है जिसमें लिखा है कि एकम के घर की वीडियोग्राफी कराई जाय क्योंकि वहां अभी भी कई सबूत मौजूद है बितक का नाम एकम धिलों जबकि उनके पतनी का नाम सीरत कॉर था सीरत कॉर कॉर कॉंग्रेस की पूर्व विदायक इंदर सिंग मोपर की भत्तीजी है प्राप्त जानकारी के मताबिक पतिक को गोली मारने के बाद सीरत कॉर ने लाश को अटायची में बंद किया और इसे ठकाने लगाने के लिए एक अन्य महिला के साथ घर के बाहर पारकिंग में ले आई थी दोनों अटायची को अपनी BMW कार की पिछली सीट पर रखने की कोशिश कर रही थी अटायची काफी भारी थी और कोशिश करने के बावजूद वे इसे कार में रख नहीं पाई रही थी उसने अटायची को कार में रखवाने के लिए पास से गुजर रहे हैं एक आटो को आवाज देकर रूख वाया और ड्राइवर से कहा कि कफ़े ज्यादा होने की बज़े से अटाइची भारी हो गई है इसे कार में रखवा दो आटो ड्राइवर ने अटाइची को कार में रखवा दिया एक कम मर्ड केस में घरवालों ने एससपी मुहाली कुल मुक्चायल को एक एप्लिकेशन सामपी है एप्लिकेशन में मांग की गई है कि फेच तीन भी एक स्थित जिसको ठी में एकम कमर्ड किया गया था उससे मर्डर के संबंद में कई अहम सबूत जुड़े हैं कोई भी इन सबूतों से छेड़ चार न कर सके और ना उन्हें लेगी तो फिर कोई कुछ नहीं कर सकता धर्शन ने बताया कि उन्होंने इसी सब्ता SSP को इस संबंद में एप्लिकेशन दी थी SSP को दी यह एप्लिकेशन मट और पुलिस स्टेशन आ चुकी है यह इस लए चाहो जर्नेल सिंग में इन्वेस्टिगेशन आय अफिसर को सौ जे में ले लिया इसी समय आरोपी महिला वहां गायब हो गई पुलिस ने शब को पोस्ट मॉर्टम के लिए भिजवा दिया है और आराइपी महिला को तलाशने के लिए टीमें कठिद की थी पुलिस ने मृतक के छोट भाई दर्शन सिंग की शिकायत पर सीरत को और मृतक की सास जस्विंदर कौर और मृतक के साले विने के खिलाफ हत्या करने वस सबूत मिटाने का मामला दर्ज कर लिया गया था